Hello student, स्वागत है आप सभी का हमारी इस लाइव स्ट्रीम BSc Biowallah में। स्टूडेंट, आज आपको हम इस लेक्चर में बताएंगे कि प्लांट को हम लोग कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, यानी कि इन जो लेक्चर हम स्टार्ट करने वाले हैं इसका नाम ही है Plant Identification App. यानी कि हम उस एप्लीकेशन ऐप के बारे में जानेंगे जो प्लांट के एक पार्टिकुलर प्लांट को आइडेंटिफाई करके बताएगा कि वो कौन सा प्लांट है, कौन से फैमिली से है, ठीक, स्पीसीज क्या है, जीनस क्या है, उसका कॉमन नेम क्या है, बॉटनिकल नेम क्या है, यानी कि ये सब आपको इस लेक्चर में जानने को मिलेगा। ठीक, और कुछ ऐप्स के बारे में जानेंगे कि जो हमारे प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। कुछ हम ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताएंगे जो फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, यानी कि विदाउट पैसे का होगा। कुछ ऐप्स के बारे में बताएंगे जो आपको पेमेंट करने के बाद उस ऐप को आप यूज कर सकते हैं। तो इसी के बारे में इस वीडियो में जानना है Plant Identification App. यह वीडियो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। आप लोग इस पे थ्री स्टार अवश्य लगा लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन एकदम आने वाला है, हंड्रेड परसेंट आने वाला है कि Plant Identification App क्या होता है। आपको क्वेश्चन पूछ सकता है describe the Plant Identification App, ठीक, या फिर आपको बोल सकता है write the short note on Plant Identification App. आपको ये पाँच नंबर या फिर सात नंबर के क्वेश्चन में आपसे इस के बारे में पूछा जा सकता है, तो आप लोग एकदम केयरफुल करके इसको देखिएगा। आइए स्टार्ट करते हैं अपने टॉपिक को। Very good morning to all of you, सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, वालेकुम सलाम, which your field connected with, let get started. तो आप लोग फटाफट से हेडिंग लगाइएगा Plant Identification. क्या लगाएंगे? Plant identification. पहले समझते हैं कि प्लांट तो आप लोग समझ रहे होंगे पेड़ पौधे का। आइडेंटिफिकेशन का मतलब होता है पहचान करना। पहचान हम लोग किसके करेंगे? कुछ एप्लीकेशन के माध्यम से, ऐप्स के माध्यम में। जैसे आपके स्मार्टफोन में डिफरेंट टाइप के ऐप्स होते हैं, जैसे ट्विटर, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, ठीक, गैलरी, ये सब जो ऐप्स होते हैं वो सोशल मीडिया से रिलेटेड ऐप है। किससे है? सोशल मीडिया से रिलेटेड ऐप है, ठीक। लेकिन हम यहाँ पे उस ऐप के बारे में पढ़ेंगे जो आपके प्लांट को आइडेंटिफाई कर देगा कि यह प्लांट किस फैमिली का है, इसका वर्क क्या है, इसका जीनस क्या है, इसका स्पीसीज क्या है, ठीक। तो मेनली कि-, किस पर्पस यूज करेंगे हम लोग प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए। फॉर एग्जांपल, आप लोग किसी गार्डन में गए, कहाँ गए? किसी गार्डन में, ठीक, किसी गार्डन में गए। अब आपको एक प्लांट दिखाई पड़ा, मान लीजिए आम का प्लांट दिखाई पड़ा जिसको आप लोग हमेशा देखते आते हैं, तो आप बता सकते हैं कि आम का प्लांट है, इसका क्या यूज है, ठीक, इसको लोकल नेम में क्या कहते हैं, बॉटनिकल नेम में क्या कहते हैं, इसका रूट कैसा होता है, इसका फल कैसा है, इसका फ्रूट कैसा होता है, ठीक, इसके फ्लावर कैसे होते हैं, ये सब आप उसको नाम से डिस्क्राइब कर देंगे, ठीक। और बाय the way आपको कुछ ऐसा प्लांट दिख गया जो आपको पता ही नहीं है कि इस प्लांट का नाम क्या है, इस प्लांट की फैमिली क्या है, इस प्लांट का जो है कि कॉमन नेम क्या है, इसका यूज क्या है, तो अगर उस प्लांट को आपको पता नहीं है तो आप किसी से पूछेंगे, ठीक, अगल बगल में किसी से पूछेंगे। अगर मान लीजिए कोई नहीं है तो आप कैसे क्या करेंगे, तो आपको क्या करना है, आप एक प्लांट एप्लीकेशन ऐप्स आते हैं जो प्लांट को आइडेंटिफाई करके बताता है कि ये कौन सा प्लांट है। ये प्रक्रिया कैसे होती है, आपको सिंपली क्या करना है, आप अपने फ़ोन में ऐप को डाउनलोड कर रहेंगे, आप उसको यानी कि उस प्लांट का ऑर्नामेंटल प्लांट हो, चाहे सजावटी प्लांट हो, चाहे टिम्बर प्लांट हो, ठीक, चाहे वेजिटेटिव प्लांट हो, चाहे फ्लावरिंग प्लांट हो, कोई भी प्लांट हो, बस आप उसका क्या करिए कि फ़ोटो क्लिक करिए और वो आपको डिटेल से बता देगा कि ये किसका क्या यूज है, क्या नाम है, ये सब कुछ बातें बता देगा, ठीक। तो इसी यूज पर्पस इसको बनाया गया है। आइए अब अपने हम लोग लैंग्वेज के माध्यम से समझते हैं। The plant identification apps have been developed for identification of plant by clicking their photograph, ठीक, यानी कि जो आइडेंटिफिकेशन ऐप है, Plant identification app है, उसको किसके लिए बनाया गया है कि प्लांट के प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए उसको फोटोग्राफ से, उसके फोटोग्राफ से आइडेंटिफाई करने के लिए वो फोटोग्राफ कहाँ से लेंगे आप लोग, अपने कैमरे यानी कि स्मार्टफोन के कैमरे से, ठीक। आप कैमरे से फोटो खींचेंगे और प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए देख लेंगे। The plant identification contains has following features, ठीक, जो आपका आइडेंटिफिकेशन ऐप है उसमें बहुत सारे फीचर होते हैं। क्या क्या, आइडेंटिफिकेशन ऑफ ट्रीज, वो पहले आपके ट्रीज को आइडेंटिफाई करेगा, वो क्रॉप ट्री है तो इसे आइडेंटिफाई क्या करेगा, पहले प्लांट को आप लोग फोटो क्लिक किए तो क्या करेगा, वो बताएगा अगर वो ट्री होगा ट्री बताएगा, क्रॉप प्लांट्स होंगे तो क्रॉप प्लांट बताएगा, सर्ब होता सर्ब होगा तो सर्ब बताएगा, हर्ब होता हर्ब होगा तो हर्ब हर्ब बताएगा, वीड्स होंगे तो वीड्स बताएगा, वेजिटेबल प्लांट्स होंगे तो वेजिटेबल्स बताएगा, ठीक, वाइल्ड फ्लावर्स होंगे तो उसको बताएगा, इंडोर फ्लावर्स होंगे तो इंडोर प्लांट होंगे जो घर के अंदर लगाए जाते हैं। वाइल्ड फ्लावर का मतलब क्या होता है, ऐसे प्लांट जिसके ऐसे प्लांट जो होता है उत्पन्न होते हैं उसे विल्डिंग फ्लावर बोलते हैं, विल्डिंग प्लांट बोलते हैं, वेजिटेबल यानी कि सब्जी वाले पौधे, सर प्लांट आप लोग समझ ही रहे होंगे, ठीक। इंडोर यानी कि जो घर के अंदर ऑर्नामेंटल प्लांट लगाया जाता है वो, या फिर कोई एक्वेटिक प्लांट है जो जल में पाया जाता है उसको आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मेडिसिनल प्लांट को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस ऐप के माध्यम से। नेक्स्ट पॉइंट है some app, some plant app provide information related to the care, watering, garden management. कुछ ऐप्स ऐसे भी हैं, ठीक, जो बताते हैं कि आपको अपने प्लांट को कैसे केयर करना है, कैसे वाटर देना है, उसको मैनेजमेंट बताएंगे कि कैसे आपको प्लांट को लगाना है, कैसे क्या करना है, सब कुछ वहाँ पे बताएंगे, ठीक। और यानी कि वो ये भी चीज़ बताएंगे आपको कितना मात्रा में उसको न्यूट्रिशन देना है, कितने मात्रा में जल देना है, यानी कि सब इन्फॉर्मेशन उसमें फिट रहती है। और वो बत-, ये भी बता सकते हैं कि ये इसके जो प्लांट है इसमें कौन सा डिजीज़ हो सकता है और डिजीज़ किस पेस्ट से हो सकता है। पेस्ट का मतलब होता है पैथोजन, ठीक, चाहे वो फंजाई से हो, वायरस से हो, ठीक, एल्गी से हो, बैक्टीरिया से हो, किसी से भी आपको अगर प्लांट में कोई प्रकार का डिजीज़ हो रहा है तो वे बता सकता है कि इस प्लांट में किसके द्वारा डिजीज़ हो रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है the plant app help in finding out the name of species, herb, specific herb, weeds, tree, flower etc. यानी कि आपके ये जो ऐप है ये आपको ये भी बता देगा कि यह कौन सी फैमिली का प्लांट है, इसका स्पेसिफिक नाम क्या है, हर्ब है कि श्रब है कि टीब है कि वीड्स है, फ्लावर इसमें कैसे होते हैं, फ्लावर कब आते हैं, कितने वर्ष का ये प्लांट होता है, कब इसको लगाया जाता है, यानी कि सभी डिटेल्स उसमें फीड रहती हैं। आइए कुछ ऐप्स के बारे में जानते हैं कि कौन-कौन ऐप्स होते हैं जो हम डाउनलोड करके अपने स्मार्टफोन में इसका उपयोग चेक करके कर सकते हैं, ठीक। तो आप लोग प्रैक्टिकली इसको देख सकते हैं, ये कुछ ऐप्स आपको हम दिखा रहे हैं, आप इसको डाउनलोड करके अपने फ़ोन में ही आप लोग देख सक लीजिएगा क्या ये इस प्रकार काम करते हैं कि नहीं। तो पहला है क्या है, Plant snap app. क्या है, Plant snap app, जो आपके प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। सेकेंड पॉइंट पे आपका प्लांट नेट ऐप, क्या है, प्लांट नेट ऐप। तीसरा है पिक्चर दिस, यानी कि एक picture this app आता है, उसके द्वारा भी आप पिक्चर को मतलब कैप फोटो को कैप्चर करके आप प्लांट को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। एक आता है I naturalist, I naturalist ये काफ़ी अच्छा ऐप है आपके प्लांट को आइडेंटिफाई करने के लिए। एक आता है लीफ स्नैप, क्या आता है, लीफ स्नैप, उसका भी वर्क यही सब है।
फ्लावर चेकर है, Flower checker app आता है, गार्डन कैंपास आता है, गार्डन आंसर आते हैं, ये सब क्या है, ऐप्स हैं। उसके बाद आता है आपका एक what that flower, what that flower app, ये भी आपका Plant identification app ही है। एक आता है Plantix, ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐप है, ये भी काफ़ी अच्छे फीचर होते हैं इसमें। एक आता है आपका Agrobase app और होता है एक प्लांटा ऐप, यानी कि ये सब डिफरेंट टाइप्स के ऐप हैं जो आपके फ्लावर को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किए जाते हैं। तो अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक, आप यहाँ से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक, स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले लीजिए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, ठीक, आप ले सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग कुछ ऐप्स के बारे में जानेंगे कि वह किस प्रकार से वर्क करता है, किस प्रकार से सपोर्ट करता है, क्या उसके फंक्शन हैं, आइए उसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो some important apps are free, कुछ ऐप्स क्या होते हैं, फ्री होते हैं, कुछ पेड होते हैं। पेड का मतलब होता है हमको उसके लिए यूज करने के लिए पैसा देना कर देना पड़ता है, और कुछ क्या होते हैं, फ्री होते हैं, आप चाहे जैसे उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। जैसे बहुत सारे प्ले स्टोर पे आपको ऐप्स मिल जाएंगे जिसका आपको कोई पेमेंट नहीं करना होता है, आप सिंपली वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। बट कुछ ऐप्स होते हैं ऐसे जिसको आप लोग पैसे देने के बाद आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक। Some important identification apps are given as below. तो आइए हम लोग समझते हैं कि कौन-कौन से ऐप हैं जो हमके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आइए हम कुछ ऐप्स के बारे में जानेंगे। जैसे आपका पहला है plant snap app. Plant snap app ये आपका फ्री और कॉस्ट फ्री आपका क्या ऐप है। ये लगभग थर्टी तीस भाषाओं में यह प्लांट है, तीस भाषाओं में यह प्लांट है। इसमें लगभग छः लाख छः लाख प्लांट के बारे में इसमें पहले से फीड किया हुआ है। उसमें कौन कौन से प्लांट है, ट्री है, हर्ब है, जीरोफिटिक प्लांट है, फ्लावरिंग प्लांट है, ऑर्नामेंटल प्लांट है, सकुलेंट प्लांट है, तो यानी कि ये सब सारे प्लांट हैं, ठीक। ये उस प्लांट के ये जो ऐप है ये ये भी बता देगा कि ये फैमिली क्या है, इसकी साइज कितनी होगी, यानी कि इसकी ओरिजिनल साइज कितनी होगी एज मैच्योरिटी, यानी कि जब पेड़ परिपक्व हो जाएगा तब ये कितना बड़ा दिखाई पड़ेगा, इसका फ्रूट कैसा होगा, फल कैसा होगा, ये सब बातें भी इसमें इंक्लूड हैं। तो आइए इन सब चीज़ों को हम लोग अपने एक लैंग्वेज के माध्यम से समझते हैं। तो आप लोग हेडिंग लगाइएगा Plant snap app.
तो इट इज़ फ्री ऐप, ये कैसा है? फ्री ऐप है, फ्री ऑफ कॉस्ट है and available in thirty language, यानी कि तीस भाषाओं में यह उपलब्ध है। And uses artificial intelligence technology for identification of plant, यानी कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी है उसमें इसका उपयोग किया जाता है किसके लिए? Plant identification app का। आगे सब लोग समझते हैं। It allow the user to identify six lakh plant, इसमें यूज़र छः लाख प्लांट का क्या कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। द प्लांट में भी जो प्लांट है वो कौन-कौन से हो सकते हैं, वो आपके हर्ब हो सकते हैं, ट्री हो सकते हैं, श्रब हो सकते हैं, जीरोफिटिक प्लांट्स हो सकते हैं जैसे कैक्टस होता है आपका, फिर फ्लावरिंग प्लांट हो सकता है, ऑर्नामेंटल प्लांट हो सकता है, सकुलेंट प्लांट हो सकता है, मशरूम हो सकता है आपका, ये सब प्लांट हो सकते हैं। This app gives give rise information about plant name, ये आपका जो ऐप है वो आपको बता सकता है बहुत सारे इंफॉर्मेशन, जैसे प्लांट का नाम, उसके फैमिली का नाम, उसकी ओरिजिनल साइज, एज मैच्योरिटी, यानी कि जब वो परिपक्व हो जाएगा तो फ्लावर कैसा दिखेगा, उसकी साइज कितनी होगी, ये सब बातें भी उसको आप बता, वो बता सकता है। फिर वो बताएगा कि आपके फ्लावर का और फ्रूट का कैरेक्टर कैसा होगा, सीडिंग होगी, फ्लावरिंग होगी कि नहीं होगी, वो एक सेक्सुअल प्लांट होगा कि बाई सेक्सुअल होगा, कैलिक्स कोरोला का अरेंजमेंट क्या होगा, यानी कि बहुत सारी चीज़ें आपको ये बता देगी। ठीक, तो आइए दूसरा समझते हैं। एक है आपका प्लांटनेट, ये भी आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट ऐप है, आप इसको देख के जाइएगा, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन अवश्य ही पूछा जाएगा, इसलिए मैंने शुरुआत में ही आपको थ्री स्टार लगवा दिया। This app free allow identify, this app is free, ये कैसा ऐप है? ये फ्री है। It allow identify free by photographic with smartphone. This app identify twenty thousand plant species of flowering plant, conifer plant, fern, cycads E T C in the world. यानी कि जो आपका ये प्लांटनेट प्लांट है इसमें लगभग बीस हजार, बीस हजार प्लांट को रखा गया है इस ऐप के अंदर। ठीक, और इसका भी आप लोग आइडेंटिफाई फोटो क्लिक करके ही करेंगे, फोटो क्लिक करके ही किया जाता है। ठीक, तो इसमें आप बहुत सारे प्लांट स्पीसीज हैं, फ्लावरिंग प्लांट है, कोनिफर्न प्लांट है, फर्न है, कैक्टस है, तो यानी कि बहुत सारे प्लांट इसमें भी रखे गए हैं। नेक्स्ट है आपका I naturalist app. क्या है? I naturalist app है जो मोस्ट पॉपुलर ऐप है। कैसा है? Most popular plant identification app है। ठीक, ये आपका एंड्रॉयड एंड आईओएस, आईओएस और एंड्रॉयड में क्या अंतर है ये आप लोग को पता होना चाहिए। ये मैंने पिछले क्लास में भी बताया था आपको, जब कंप्यूटर की क्लासेस चला रहे थे, ठीक। यानी कि अभी कंप्यूटर से रिलेटेड टॉपिक है, यानी कि जब मैंने कंप्यूटर में पढ़ाया था एंड्रॉयड और आईओएस के बारे में बताया था। अगर आपको पता हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। आईओएस क्या होता है पहले ये समझिए। जो फ़ोन स्मार्टफोन आते हैं लाइक आपके वीवो, ओप्पो, ये सब के जो फ़ोन्स आते हैं इस पर एंड्रॉयड एप्लीकेशन को रखा जाता है, ठीक। यानी जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो एंड्रॉयड होते हैं, लेकिन जो आपके आईफोन एप्पल्स के फ़ोन आते हैं उसमें आईओएस सॉफ्टवेयर इंक्लूड रहता है। तो जो एंड्रॉयड होते हैं वो कॉमन फ़ोन में आ जाते हैं, लेकिन जो आईओएस होते हैं इस कुछ फ़ोन में जैसे आईफोन और एप्पल्स के जैसे फीचर में फ़ोन्स में देखने को मिलता है। तो जो ये i-naturalist App है इसमें आप लोग इसके मतलब इसमें आप लोग i-naturalist App को आप एंड्रॉयड के हैंडसेट में और आईओएस के भी हैंडसेट में यानी कि एप्पल जैसे फ़ोन में भी आप रख सकते हैं, ठीक। इसमें लगभग 205 मिलियन, ठीक, 205 मिलियन जो है कि ऐप फ्लावरिंग प्लांट को रखा है रिसर्च करके, रिसर्च करके हुए रखा गया है। आइए इसी टॉपिक को अपने लैंग्वेज के माध्यम से समझते हैं हम लोग। It is most popular app for plant identification for both Android and iOS, ये तो बता ही दिया था आपको। Device app contain research data more than 205 million absorption, यानी कि इसमें लगभग 205 मिलियन से भी ज़्यादा प्लांट को आइडेंटिफाई करके रखा गया। It is joint initiative California academy, ये जो इनिशिएटिव कैलिफोर्निया एकेडमी है इसमें भी बहुत सारे इसके भी प्लांट रखे गए हैं, ठीक। एंड नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी के भी इसमें प्लांट रखे गए हैं। It can identify all kind of plant and wild life is most popular app, यानी कि ये आपके प्लांट के टाइप को बता सकता है, कितने प्रकार के प्लांट्स हैं उसको आइडेंटिफाई, चाहे जितने प्रकार के प्लांट हो आपको आइडेंटिफाई करके देगा, बता के देगा, उसकी लाइफ बता देगा कितनी लाइफ होगी इसकी। और ये बहुत ही पॉपुलर ऐप है। ये सब कैसे थे? फ्री ऑफ कॉस्ट ऐप थे। अब हम एक ऐप के बारे में पढ़ने जा रहे हैं, picture this app. ये आपका picture this जो ऐप है इसके लिए आपको पेमेंट पहले करना होता है, उसके बाद ये ऐप आपके फ़ोन में डाउनलोड होता है, ठीक। यानी कि ये पे ऑफ कॉस्ट है, सॉरी, यानी कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, यानी कि ये फ्री वाला ऐप नहीं है, ये पैसे वाला ऐप है।
लोग फ्री वाला तो ज़्यादातर यूज करते हैं, लेकिन जो आपका ये पे ऑफ कॉस्ट ऐप है इसमें एडवांस फीचर्स पाए जाते हैं। ठीक, एडवांस फैमिली रखी गई है, इसमें एडवांस टॉपिक दी जाती है, यानी कि आपको जो फ्री है उससे ज़्यादा इसमें फीचर देखने को मिलते हैं। क्यों? क्योंकि भाई ये पे है, यानी कि पेड ऐप है, अगर आप पैसे देंगे तो जानकारी ज़्यादा प्राप्त करेंगे, तो इसी पर्पज़ से ये बनाया गया है। आइए समझते हैं हम लोग। It is paid app and has advance artificial intelligence technology, यानी कि ऐप जब पेड है तो एडवांस इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी जो है इंटेलिजेंस उसको इसने बनाया है। For identification of this app identify about 27 million plants, यानी इसमें लगभग 27 मिलियन प्लांट है। बाकी जितने भी प्लांट हैं वो जो भी ये जो ऐप है ये आपको 99% सही बात बताता है। ठीक, ये जो ऐप है आपको ये 99% ऐप बताएगा कि उसका एक्यूरेट चीज़ बताएगा, यानी कि वो सब जो फ्री वाले ऐप है वो हो सकता है कि बाय the way mistake हो जाए उनसे, लेकिन ये 99% इतनी कैपेसिटी है कि ये सही चीज़ बताएगा, क्योंकि भाई ये पे है, पेड है। ठीक, यानी कि ये 99% बातों को सत्य बताएगा, असत्य चीज़ नहीं बताएगा। This app also provide plant care tips, plant को कैसे सुरक्षित किया जाए, कैसे उसका देखभाल किया जाए, ठीक, उसके बारे में कुछ टिप्स भी देते हैं। टिप्स का मतलब कुछ ऐसी चीज़ें बताते हैं जो आपको प्लांट पे यानी कि प्लांट को केयर करने के लिए होते हैं। ठीक, Puring water and pest control, और आपको ये बताएगा कि वाटर को कैसे इसमें कंडक्ट कराया जाए, कैसे आपको डिजीज से कंट्रोल दी जाए। जाए मान लीजिए कोई रोग हो गया आपके प्लांट में, कैसे उसको वहाँ से उसको बचाना है, वो सब ये बताएगा। मेडिसिन बता देगा कि कौन सी मेडिसिन इसके लिए चाहिए। ठीक, यानी कि बहुत सारे फीचर इसमें इंक्लूड होते हैं आपके ये जो ऐप है। कौन सा ऐप है आपका? Picture this app. तो ये मैंने आपको लगभग चार ऐप्स के बारे में बता दिया। अगर आप इतना तैयार करके जाते हैं तो आपको एग्जामिनर सेवन मार्क का जो क्वेश्चन होगा उतना तो मार्क दे ही देगा। ठीक, यानी कि इसमें मैंने लगभग दो से ढाई पेज के बारे में बता दिया। ठीक, इतना बहुत होता है आपके एग्जाम में। ठीक, अगर आप इतना लिख देते हैं तो आपको नंबर अवश्य मिल जाएगा।
ठीक, आप कुछ पॉइंट और भी इसमें एक्स्ट्रा जोड़ सकते हैं, लाइक आप इसमें और भी ऐप्स के बारे में बता सकते हैं। ठीक, जैसे leaf Snapchat, sorry leaf snap app, ठीक, उसके बाद आपका जो ये ऐप है Plantix है, फिर प्लांटा है, इनके बारे में भी आप बता सकते हैं। तो इस प्रकार से हमारी ये टॉपिक कंप्लीट होती है। अगर आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन रह जाते हैं तो आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पे व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करके आप अपने डाउट क्वेश्चन को पूछ सकते हैं और आप वहां से पीडीएफ की प्राप्ति कर सकते हैं, यानी कि पीडीएफ को आप लोग भी दिया जाएगा। अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिएगा सबको, ताकि जो बच्चे नहीं पहुंच पा रहे हैं स्कूल कोचिंग तो वो ऑनलाइन के माध्यम से पढ़ लें। चलिए अच्छा, मिलते हैं अगले लेक्चर में एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ हम लोग आएंगे। जब भी आते हैं तो हम इम्पॉर्टेंट टॉपिक के साथ आते हैं। हम क्लास में बातें नहीं करते क्योंकि आपका टाइम बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके लिए, हमारे लिए भी आपका टाइम बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि सामने आपका एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम की तैयारी लोग आप लोग कर रहे हैं। अगर हम बातें करके आपका टाइम इन्वेस्ट कर देंगे तो आप लोग एग्ज़ाम के लिए अच्छे से प्रिपेयर नहीं हो पाएंगे। इसलिए आपको हमेशा अपने टाइम को बचत करना है, टाइम को हमेशा आप लोग हमेशा यूज करिए टाइम का, ठीक। बातों में न उलझिए किसी के। हम देखिए जब भी टॉपिक पढ़ाते हैं अपने टॉपिक पे आते हैं, बातें नहीं करते। क्यों? क्योंकि हमें पता है कि सभी लोग का टाइम बहुत महत्वपूर्ण है। आजकल किसी के पास किसी वर्ग के लिए टाइम नहीं मिल पाता, लोग लोग फिर भी टाइम निकाल लेते हैं, लेकिन हम वही काम नहीं करते, यानी कि बातें नहीं करते। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक टाटा बाय बाय।